हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? Welcome to the channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 5 DAY BANKING को लेकर एक लेटर को डिस्कस करेंगे जो कि यूनियन ने लिखा है Shri Narendra modi जी को। दोस्तों, अभी तक जितने भी लेटर लिखे जा रहे थे, मैक्सिमम लेटर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी को लिखे जा रहे थे, जिससे कोई पॉजिटिव रिस्पांस बैंकर्स को मिला नहीं। तो बैंकर्स ने फाइनली थक हार के Shri Narendra modi जी को लिखा 5 DAY BANKING के लिए एक लेटर। जैसा कि आप सब जानते हैं, इस गवर्नमेंट में मेन डिसीजन मेकर कौन है, तो उन्हीं को डायरेक्टली लेटर लिखा गया। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये लेटर लिखा गया है all India Punjab National Bank officers federation की तरफ से। ये एक लेटेस्ट लेटर है 28 फरवरी 2024 का। ये लिखा गया है Shri Narendra modi जी को, जो कि honourable prime minister of India हैं। दोस्तों, इसका सब्जेक्ट है 5 day working week for public sector banks. तो चलिए लेटर को हम देखते हैं क्या क्या लिखा गया है। सबसे पहले लेटर में कहा गया है, आपके पहले कार्यकाल में बैंक्स को 2 सैटरडेज ऑफ मिले, इसके लिए बैंकर्स आपके आभारी हैं, बैंकर्स आपको धन्यवाद करना चाहते हैं। इसके बाद 10 साल से बैंकर्स 5 day week का इंतज़ार कर रहे हैं। पिछले 10 साल से बैंक्स ने अपना बेस्ट दिया है गवर्नमेंट स्कीम को इम्प्लीमेंट कराने के लिए। जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं, उन्होंने जितने भी गवर्नमेंट स्कीम्स हैं, जैसे कि डीबीटी हो गया, यूपीआई हो गया, प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना हो गया, जनधन, ये सारी स्कीम्स हैं, अलग-अलग स्कीम्स जिनको इम्प्लीमेंट किया है ज़मीनी स्तर पे बहुत अच्छी तरीके से गवर्नमेंट सेक्टर बैंक्स ने। इसके बाद इन्होंने कहा, कृपया आप अपना 15 मिनट का समय दें ताकि लाखों बैंकर्स को 5 day week मिल सके। दोस्तों, बैंकर्स बेसब्री से 5 day week का इंतज़ार कर रहे हैं। अब तो ऐसा सुनने में मिल रहा है कि 12 bps का जितना इंतज़ार नहीं है, उससे ज़्यादा इंतज़ार है 5 day week मिल जाए। इसके लिए जो 5 day week अगर हो जाता है बैंकिंग में, तो इससे जो एम्प्लॉयज़ की प्रोडक्टिविटी और बढ़ जाएगी और वर्क लाइफ बैलेंस में सुधार तो आएगा ही। जैसा कि आप सबने देखा है, आजकल सुसाइड के केसेस बढ़ते जा रहे हैं बैंक में, तो 5 day week और ज़रूरी हो जाता है बैंकर्स के लिए, उनके वर्क प्रेशर को देखते हुए। दोस्तों, नेक्स्ट इस लेटर में कहा गया है कि डिजिटलाइजेशन की वजह से 90% ट्रांजैक्शन ऑनलाइन होने लगे हैं, जिससे कस्टमर्स ब्रांच में कम विजिट करते हैं और डिजिटलाइजेशन की वजह से 5 day week होने पर कोई भी समस्या नहीं आएगी ग्राहकों को। इसके बाद कहा गया है सारे फाइनेंशियल सेक्टर्स जैसे आरबीआई हो गया, गवर्नमेंट ओन्ड इंश्योरेंस कंपनीज हो गई, सेबी हो गया, ये सब 5 day week काम कर रहे हैं। तो बैंकर्स को क्यों 5 day week नहीं मिल रहा है? 5 day week का प्रपोजल नवंबर 2023 को फाइनेंस, फाइनेंस मिनिस्ट्री को रिसीव हो गया है। उसके बाद 3-4 महीने हो गए, अभी तक कोई भी इसमें आगे कदम नहीं बढ़ाया गया है, कोई भी डिसीजन नहीं ली, लिया गया है। आईबीए से पूछा जाता है तो आईबीए ने कहा फाइनेंस मिनिस्ट्री को फॉरवर्ड कर दिया है, फाइनेंस मिनिस्ट्री कहता है हाँ हमें मिल गया है, हम इस पर विचार कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये कहाँ पे मुद्दा अटका हुआ है कुछ नहीं पता। यूनियन कहते हैं कि हम तभी साइन करेंगे फाइनल Bipartite settlement में जब 5 day week मिल जाएगा। कुछ लोग इस पक्ष में भी कि पहले बाइपार्टाइट सेटलमेंट कर लिया जाए, 5 day week का आगे देखा जाएगा। बट मेरा ऐसा मानना है कि 5 day week पहले मिल जाना चाहिए। 5 day week मिलने के बाद ही Bipartite settlement साइन हो। दोस्तों, जो भी आपकी थिंकिंग हो आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए, आपके विचार नीचे कमेंट में ज़रूर शेयर करिए। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।